नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Adarsh Agri Juction YouTube channel. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आलू के बारे में। किसान भाइयों, आलू की फसल जब 30 से 35 दिन की होती है तो इस समय आलू की फसल में आपको एक बहुत ही ज़रूरी काम करना होता है। दोस्तों, अगर आप ये काम सही समय पर कर लेते हैं तो शुरुआत में आलू का वनस्पतिक विकास बहुत अच्छे से होता है, फसल में पीलापन भी नहीं आता है और पौधा भी स्वस्थ रहता है। साथ ही आलू की फसल किसी भी प्रकार की बीमारी का भी प्रकोप नहीं होता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं जिसका उपयोग करके आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें और पास वाली बेल आइकन को दबाकर बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। किसान भाइयों, कुछ क्षेत्रों में किसान आलू की बुआई कर चुके हैं, वहीं कुछ क्षेत्रों में अभी कर रहे हैं। दोस्तों, जब आलू की फसल 30 से 35 दिन के स्टेज में आती है तो इस समय वह केवल यह ज़रूरी होता है कि फसल हरी भरी रहे, अच्छा जड़ों का विकास हो, ताकि जो कंद बनता है उसका भी अच्छे से विकास हो सके। तो इस समय आलू में नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की पूर्ति करना होता है। नाइट्रोजन फसल की वनस्पति विकास में सहायक होता है वो और ग्रोथ को बढ़ाती है। फास्फोरस फसल में जड़ों का विकास करने में सहायक होता है और पोटास कंद को बढ़ाने में सहायक होता है। मुख्य रूप से दोस्तों, 30 से 35 दिन के अंदर इन तीनों तत्व की पूर्ति करना आवश्यक होता है। दोस्तों, बहुत से किसान npk खाद का प्रयोग करते हैं जिसमें आपको नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास तीनों उर्वरक मिल जाते हैं। इन तीनों तत्व की पूर्ति कर देते हैं। अगर आप पहले नहीं डालते हैं तो जब आपकी फसल 30 से 35 दिन की हो जाए तब आप इसका उपयोग कर सकते हैं। और एक बात दोस्तों, ध्यान से सुनना, जब आपकी फसल 40 से 50 दिन की हो जाए तो उस टाइम पर उसमें npk 19 19 19, इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की मात्रा पाई जाती है। दोस्तों, इसका एक किलोग्राम प्रति एकड़ 150 लीटर पानी में घोल बनाकर अच्छे से स्प्रे करना है। इससे यह होगा कि आलू में नाइट्रोजन, पोटास और फास्फोरस की पूर्ति हो जाएगी, जिससे आलू का पौधा अच्छा विकास करेगा और जड़ का विकास करेगा और ग्रोथ भी अच्छे से होगी, कंद भी बेहतर तरीके से विकास करेंगे।
तो इस प्रकार अगर आप अपनी आलू की फसल में ये काम कर लेते हैं तो आपको कई सारे फ़ायदे देखने को मिलेंगे। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा तो please like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।